हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है MY KC POINT में। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे Lucent GS Chemistry का Practice Set नंबर 5 और इसके पहले जितने भी Practice Set अपलोड हुए हैं सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं या Playlist में जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न होंगे वो सभी प्रश्न रासायनिक बंधन से संबंधित प्रश्न होंगे, क्योंकि ये सभी chapter wise Practice Set upload किए जाते हैं। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न, धनायन तब बनता है, कोई भी इलेक्ट्रॉन धनायन तब बनता है जब परमाणु इलेक्ट्रॉन को खोता है, तब जाकर वह धनायन बनता है। और ऋणायन तब बनता है जब परमाणु इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रश्न है, आयनों से बने हुए यौगिक का सामान्य नाम क्या है? जो आयन से यौगिक बनते हैं उनका सामान्य नाम क्या होता है? तो उसी को वैद्युत संयोजक कहा जाता है। एक होता है वैद्युत संयोजी बंधन, जब बंधन का निर्माण इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के द्वारा होता है तो उसी को ही वैद्युत संयोजी बंधन कहते हैं। इसके बाद एक और होता है सहसंयोजी बंधन, जब दो सदृश, सदृश या असदृश परमाणु अपनी बाह्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉनों का आपस में साझा करके संयोग करते हैं तब उनके बीच स्थित बंधन को सहसंयोजक बंधन कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, एक आयनिक बंधन बनता है एक धातु तत्व का संयोग जब अधातु तत्व से होता है तब जाकर एक आयनिक बंधन बनता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, विद्युत संयोजक बंधन है, बंध है विपरीत आविष्ट आयनों के बीच, विपरीत आविष्ट आयनों के बीच ही विद्युत संयोजक बंधन बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है, संयोजी सहसंयोजी आबंध किसके कारण बनता है? इलेक्ट्रॉन के अंश भाजन के कारण ही सहसंयोजी आबंध बनते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, जब एक ही तत्व के दो परमाणु परस्पर संयोग करके, जब एक ही तत्व के दो परमाणु परस्पर संयोग करते हैं तब उनके बीच बंधन की प्रकृति होगी। कैसी प्रकृति होती है? अध्रुवीय सहसंयोजक बंधन और प्रकृति होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस यौगिक की आकृति चतुष्फलकीय होती है? तो कार्बन टेट्राक्लोराइड। कार्बन टेट्राक्लोराइड की जो प्रकृति होती है वह चतुष्फलकीय होती है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रश्न है, जब एक रासायनिक बंधन बनता है तब क्या होता है? ऊर्जा हमेशा नियुक्त होती है।
नेक्स्ट प्रश्न है, कार्बन टेट्राक्लोराइड अणु की आकृति है, कैसी आकृति होती है? तो चतुष्फलकीय होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, जल के अधिक क्वथनांक का कारण क्या है? तो जल के अणु में हाइड्रोजन आबंधन ही जल के क्वथनांक का कारण है। नेक्स्ट प्रश्न है, द्रवित सोडियम क्लोराइड विद्युत धारा का प्रवाह कर सकता है क्योंकि इसमें उपस्थित होता है मुक्त आयन। फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न दिए गए हैं सभी प्रश्न आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण हैं और इन सेट को प्रैक्टिस करने के साथ साथ आप Lucent book से थ्योरी भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि Lucent book से ही पूरे प्रश्न इसमें चैप्टर वाइज दिए जाते हैं, जो कि इसी चैनल पर history, chemistry, biology, polity, geography इन सब का Prctice Set अपलोडेड है, तो उसको जाकर आप Playlist में देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से भी जा देख, जाकर देख सकते हैं। और इस सेट को प्रैक्टिस कर कर के आप साथ में थ्योरी भी पढ़ पढ़ेंगे तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन लेकर हीलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है, तो इस प्रकृति की समानता रखता है अक्रिय गैसों से समानता रखता है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसमें हाइड्रोजन बंधन नहीं होता है? तो H two S, H two S में हाइड्रोजन बंधन नहीं होता है। ये हाइड्रोजन बंधन क्या होता है? तो जब इलेक्ट्रॉनों को, जब इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे दो इलेक्ट्रॉन हो गए, एच एफ अणुओं के बीच एक नए प्रकार के बंधन का सृजन करता है, जिसी को ही हाइड्रोजन बंधन कहते हैं। हाइड्रोजन बंधन, हाइड्रोजन बंधन जल एवं एच सी एन अर्थात हाइड्रोजन, हाइड्रोजन साइनाइड में होता है। एच टू एस में हाइड्रोजन बंधन नहीं होता है और हाइड्रोजन बंधन एक कमजोर स्थिर वैद्युत आकर्षण बल है जो सहसंयोजक बंधन से कमजोर होता है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट प्रश्न है, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के यौगिकों में कौन सा बंधन होता है? कौन सा बंधन होता है? तो इसमें हाइड्रोजन बंधन होता है। फ्रेंड्स एक होता है सिग्मा बंधन, जब दो परमाणुओं के ऑर्बिटल एक दूसरे से एक रैखिक अक्ष पर अतिव्यापन करते हैं तब दोनों परमाणुओं के बीच बने बंधन को सिग्मा बंधन कहा जाता है।
एक और होता है पाई बंधन। जब दो परमाणविक ऑर्बिटलों के पार्श्व अतिव्यापन होता है तो इससे निर्मित बंधन को पाई बंधन कहा जाता है। फ्रेंड्स, इसमें रासायनिक बंधन से संबंधित जितने भी प्रश्न दिए गए थे और इतने ही तरह के प्रश्न ही इस चैप्टर से बन पाए हैं और ये इतने ही तरह के प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं या आने की संभावना रहती है। तो यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।